हेई गाईज वल्कम बेक टो भोचपुरी विजन कैसे हैं आप सब गाईज आज हम देखने वाले आरती के साथ हुआ दो गंटे का मिटिम सुप्रीम कोड की वकील श्रीमा कुष्वाहा बचाएंगी आरती को के नियूज लाइट चैनल से वीडियो है तो चलिए आज देखते है कैसी वीडियो है और इस बारे में क्या मिटिंग हुई है श्रीमा कुष्वाहा जो है उनने क्या बोला है तो चलिए आज देखते हैं कैसी वीडियो है फिर सके बारे में बात करेंगे आरती बात्रूम के अंदर बीना कपड़े की पाई गई है मैंने जो बयान दिया और आरती अगर मेरा वीडियो तुम देख रही हो तो तुम्हारे लिए एक संदिश तुम अब आरती से प्रसनल मिटिंग की थी जी किये थे लगभा कितने घंटें तक आप लोग का तो हम इनसे वह बात जानना चाहेंगे जो आज तक आप लोगों नहीं जाना है तो मैं आरती से प्रसनल मिटिंग की थी जी किये थे लगभा कितने घंटें तक आप लोग का मिटिंग चला दो घंटे तो कुछ ऐसी बाते बाते हैं जो मीडिया में अभी तक नहीं आई हैं कुछ ऐसी बाते हैं और कुछ साक्ष भी हमारे पास ऐसे हैं जो सीधे हम कोट में प्रस्तूत करेंगे जब जरूत पड़ेगी तो करेंगे मामला भी नयाइक मामले में हैं और हम इंतजार कर रहे हैं और यह मानिये नियाले का कि वहां से क्या निर्णय होता है कुल मिला के 8 लोगों पर फायर हुआ यह नौ लोगों पर जिसमें तीन से चार लोग जो है वह आज इवन कारवास में जाएंगे ही जाएंगे मौत की सजा के उसमें यह मुझे लग रहा है ऐसा बाकी जगड़े जब होते हैं केस बनता है तो चार-पांच लोगों का नाम ऐसे भी डाल जाता है यह अंडरस्टूड है मैं आप यह कह रही थी कि जो निर्भया का केस लड़ी थी वह उन्हों वह एडवार्ट के और बुलाने देखे चुकि महिला विकास मंच में हम जो हैं वह कानूनी प्रक्रिया बहुत जादा नहीं जानते हैं तो कुछ भी एक्सपर्ट एड बात किया है उनसे और जुरुत पड़ी तो वह एक बार लीगल इशूस में सामने आएंगी बिहार में अच्छा मैम क्या अभी तो आर्ति का स्टेट्मेंट काफी पूरी तरीके से बदल गया है जो मतलब पहले बोल रही थी वह अब नहीं बोल रही है और जो अब बोल रह है कि आपने यह सीन और भावी उसमें यह राजदार हो सकती है कि ठीक है तुम बुला लो कोई बात नहीं हम है संभाल लेंगे है एक साइक्लोजीका ही दोकि'M marks in लेकिनिव मुखब़त आर्थी ने की थी उनकी भावी ने नहीं रहें अगर आर्ती होती गांच है हमारा कहते है कि कहीं ने कहीं अगर वह महतने बरावर करता तो अरती को बहुत सकता है भी कभी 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 चलिप कर जाते हैं तो कि जो सच होता है वो सच ही बोलता है लेकिन आरती से जब भी कोश्चन पूछा जा रहा है वो स्लिप हो जा रही है देखे ये बात सच है कि आरती एंग छोटू मिले थे रात को दोनों लेकिन बात जब कानूनन होगी तो यह भी बात सच है दोनों बालिक थे दोनों एक दूसरे से महबत करते थे मिलना कहीं से गुनाह नहीं था मामला जो है कानूनी प्रक्रिया में है तो मानिये न्याले का ही प्रसासन से इस बारे में आप लोगों का प्रक्रिया सो सकता है परसासन को इस पर एक्सन लेने चाहिए बाकी ये बात मुद्य से भटका रहे हैं परसासन जो है कभी मीडिया कभी आरती का बियान ये सब नहीं वो तो बात की बात है ने परसासन को पहले है कि जितने लोग के नामजथ है उनको गिरफतार होने चाहिए और उसके बाद महिला होने के नाते आर्ती का क्या सपोर्ट का महिला विकास मंच प्लेटफॉर्म पे खड़ी हूं महिला विकास मंच चाहे महिला हो या पुरुष जो गलत है उसको सजा मिलनी चाहिए आपके नजर में अभी आर्ती सहीं लग रही है मेरे नजर में तो महबत तो दोनों ने किया था तो पीड़ा दोनों को मिलनी चाहिए थी मारता उसका परिवार अगर तो आर्ती को भी सेम सजा मिलनी चाहिए थी दूसरे के बेटे को मार दिया अपनी बेटी को छोड़ दिया यह कहीं न कहीं अपराध है गिनोना लेकिन फिर डिया कर्मी औरती का इज़त उचाल रहे है तो आप से एक बात पूछना चाहेंगे मैं कि अगर आरती के पास मेडिया नहीं चाहती तो क्या वो दुनिया भर के लोग आरती के किस्से को जान पाते हैं आरती और छोटु आप आए मेरेपस अगर यह भाट मेरेसे लेंगी कि आर्ति बाथ रूम के अंदर बीना कपड़े की अविछ आपे की हूँ बाथ रूम में या कपड़े में हूं यह मेडया कर्मीय काम है तो जो मेरा अक्रोश मीडिया कर्मियों को जो उसकी बाथरूम वाली स्टोरी चला रहे है एक और कोश्चिन मेरे दिमाग में कब से खटक रहा है कि आप कह रही है कि मेडिया टी आरपी खा रही है आरती छोटू के नाम पे तो उसमें से कुछ पैसे आरती को भी डोनेट करने चाहिए तो क्यों आरती को किस मामले में ड गरीब महिला है उसका परिवार गरीब है आरती के माता-पिता को सौरी सोगोड साससुर को छोटू के माता-पिता को लेकर कहीं पैसे की वज़े से कोई मामला तो नहीं अटक रहे है नियाले में हो सकता है कि हमारा थाना जो है वह मैंनेज हो जाए और केस को दबा दे तो ऐ मैं कि प्रता-वारे में ले रही है में रहे में में ले ले रहे है नहीं नहीं आर्टी कंकार क्षद ले जहाए यह उतना पर सक्रूघ्च के पास जाए है कानून से कंगा लें जब सेथिंटी तो सब को पता है दोस निर्दोस वो तो ना आपके सामने ना हमारे सामने में बाकी कम से कम परशाशन को जागरूप करें परसाशन के पेस चरहें और उन से पूछें कि अभी तक केस में क्या है मैं उस मेडिया को तहे दिल से चरण सपर्श करूंगी जो जाके कभी कोई केस के आयो का बाइट चला दे केस का प्रसाशन थाने में घुसके बाइट ले ले हमारे वहां के SSP पुर्णिया और उसके बाद तमाम लोगों का बाइट ले है बाइट तो मैं उनको प्रणाम कर दी हूं तो वह सारे बाइट लीजिए उन्होंने कहा था संजित लिये थे तो चला भी होगा तो उन्होंने यह भी कहा होगा कि दस दिन में आरेस्टिंग हो जाएगी तो कुछ लोगों की हुई कुछ लोग नहीं हुए है मामला आप नियाइक है नियाइक मामले में दाओं पे आसानी से मिल जाएगा बहुत टाइम लगेगा बहुत वक्त लगेगा और आरती अगर मेरा वीडियो तुम देख रही हो तो तुम्हारे लिए एक संदेश तुम अब किसी भी मीडिया को कोई बाइट नहीं दो क्यूंकि लड़ाई तुमको अब वक्त आ गया है कानून का और तमाम मीडिया कर्मी को धन्यवाद देगी आरती कि जहां तक उन्हें पहुंचाना था आरती को न्यायला तक मीडिया कर्मी ने पहुंचा दिया है अब आगे का मामला कानूनन है और अब मीडिया को कानूनी प्रक्रिया पे ध्यान देनी चाहिए ना कि आरती के घर पे धरना देना चाहिए थैंक यू भाई ये थी वीडियो और काफी अच्छी वीडियो थी मतलब जो फैक्ट है जो एक्चुल चीजे होनी चाहिए वो इन्होंने बोली है जो महीला मंच की सदस्य है उन्होंने बोली है कि हम एक्सपर्ट एडवाइस भी लेंगे और जो चीजे मीडिया कर्मी को करनी चाहिए वो मीडिया कर्मी करें मतलब पुलिस प्रशासन से पूछे कहां तक ये केस गया है क्या इसमें चानवीन हुई है किसकी गरफतारी हुई है क्या इसका अपडेट है तो वो चीज भी इन्होंने बोली है और आर्टी को भी एक संदेश दिया है कि वो अपना जो है इंटर्व्यूज अब ना दे किसी को क्योंकि बहुत सारे इंटर्व्यूज आ चुके हैं डिफरेंट डिफरेंट आते हैं हम भी सामने आते हैं मतलब अगर मैं एक ही वीडियो पर तीन या चार बार रियक्शन दू तो मेरा रियक्शन हर बार अलग होगा तो वही चीज है कि अगर किसी इंसान से एक सवाल आप बार बार पूछेंगे तो वो जाइड सी बात रटा मार के तो आया नहीं है वो जो एक्चुल चीजे हैं वो आगे पीछे हो जा जारी है कुछच चीजे चेंज हो जारी है situation के हिसाब से कि भाई आज पूछाए तो कुछ और कल पूछेंगे तो कुछ और आएगा जवाब तो वो चीज़े कई बार हो जाती है जो कि इन्होंने बोला है कि slip हो जा रहा है तो वहाँ होता है ये normal जो है होता है कई बार होता है और media कर्मी मतलब जो है poster लगा रहे हैं कि आरती को bathroom में बिना कपड़ों के पाया गया या कुछ भी x y z भाई वो अलग चीज़ें हैं वो ची अलग है किसी की personal life पे पैसा बटो रहे हो तो उसका कहीं न कहीं कुछ न कुछ ऐसा मत दिखाएं जो उसकी भावनाओं को आहद करें मतलब भावनाओं को हैड करें तो थोड़ा सा उस चीज़ को रखें कि ये चीज़े न्याय अले में जब जाते हैं तब ये चीज़े बैटा ठाथा तो मार दिये तो वो चीज़ तोम्हारी अपनी बैटी ती तुमने कुछ नहीं किया ठीक है वह बुलाएं या नहीं बुलाएं भावी बुलाएं पर आगर वह पकड़ी गई थी दैन आपने दूसरे के बेटे को जान से मार दिया और अपनी बेटी आपकी त मैं यह नहीं कहना चारी हूं कि आरती को भी जान से मार देते हैं बट कहीं ना कहीं गलत तो किया अगर तुमने उसको मारा है तो जिन्दा तो रहने देते तो वह चीज मुझे सबसे जादा खटकी है पूरे प्रकरण में कि इन्होंने छोटू को जो मारा वह बहुत ही गलत थ ठीक है तो यार आई होप आप सबको वीडियो अच्छी लगी हो अगर रियक्शन चलगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करना और आप लोगों का इस बारे में क्या कमेंट है वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना ठीक है मैं मिलूंगे आप से अनादा वीड झाल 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 झाल